हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CTET paper 2 के लिए डिविजिबिलिटी रूल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो कि सीटेट एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, the sum of all possible value of a for which the four digit number, यहाँ पर एक फोर डिजिट नंबर है, ठीक है, जहाँ पर ए मिसिंग है, इज़ अ डिविजिबल बाय थ्री, और ये पूरा का पूरा तीन से डिविजिबल है, तो ए की पॉसिबल वैल्यू क्या क्या हो सकती है उनका सम पूछा है। तो देखिए फाइव फोर सेवन और ए ये है। तो इससे पहले आपको तीन का डिविजिबिलिटी रूल पता होना चाहिए। वो क्या होता है कि अगर हम सभी डिजिट को, ठीक है, अगर हम सभी डिजिट को ऐड करें तो वो भी तीन से डिविजिबल होना चाहिए, जो भी इनको ऐड करने के बाद आएगा। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर इनको ऐड करूँ five plus four plus seven plus a, तो यहाँ पर देखिए पाँच और चार नौ और सात सोलह, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन प्लस ए। अब तीन का डिविजिबिलिटी रूल होने के लिए क्या होना चाहिए था इसे, देखिए सोलह है तो सोलह के बाद जो तीन से डिवाइड होता है वो होता है अठारह। अठारह हो सकता था, इक्कीस हो सकता था, चौबीस हो सकता था, सत्ताईस हो सकता था, ठीक है, और तीस हो सकता था। लेकिन हमें बोला है कि ए जो है वो सिंगल डिजिट है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है अठारह बनाने के लिए ए की वैल्यू हमारे पास एक दो हो सकती है, ठीक है, और इक्कीस बनाने के लिए ए की वैल्यू जो है हमारे पास पाँच हो सकती है, और चौबीस बनाने के लिए ए की वैल्यू हमारे पास आठ हो सकती है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर सत्ताईस बनाऊँ तो देखिए सात और चार होते हैं ग्यारह, तो ए की वैल्यू ग्यारह तो नहीं हो सकती क्योंकि ये जो नंबर है पूरा वो खुद ही चार डिजिट का है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन पॉसिबल वैल्यू हो गई हमारे पास, दो, पाँच और आठ, इनका सम पूछा है, ठीक है, तो हम इनका सम निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारा पास फिफ्टीन, तो इसका फिफ्टीन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है the smallest value of y in the number this so that it is divisible by eleven. ये जो है क्वेश्चन सितंबर दो हज़ार पंद्रह के एग्जाम में पूछा गया था। तो ये बोला गया कि ये जो नंबर है वो ग्यारह से डिविजिबल है, तो y की स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या होगी। तो देखिए ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, हमारे पास जो नंबर है नाइन वाई एट ज़ीरो सेवन और वन, ठीक है। अब ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल होता है, जैसे नौ है, अब इसके बाद एक नंबर छोड़ के हम इसको ऐड करेंगे, फिर एक नंबर छोड़ के इसको ऐड करेंगे, ठीक है। तो नाइन प्लस एट प्लस सेवन इनको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ और आठ होता है सत्रह, सत्रह और सात हो गए हमारे पास चौबीस, ये चौबीस हो गए। और बचे हुए नंबर जो है वाई ज़ीरो और वन, उनका भी ऐड कर लेते हैं, वाई ज़ीरो और वन, तो ये हो जाएगा वाई प्लस वन। अब ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, इनका जो डिफरेंस है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या आना चाहिए, या तो ज़ीरो आना चाहिए या फिर इलेवन या ट्वेंटी टू, थर्टी थ्री, forty four and so on, मतलब कि वो नंबर आना चाहिए जो कि ग्यारह के टेबल में आता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर माइनस कर देते हैं y प्लस वन को, तो ये कितना हो जाए, चौबीस माइनस वाई माइनस वन, चौबीस में से एक गया तेईस माइनस वाई। अब तेईस माइनस वाई आ रहा है तो y की वैल्यू हमारे पास क्या क्या पॉसिबल हो सकती है। देखिए हमारे पास जो है बाईस है, ठीक है, तो बाईस बनाने के लिए मुझे y की वैल्यू जो चाहिए वो होनी चाहिए एक। अगर y की वैल्यू एक है तो ये बाईस हो जाएगा, और बाईस बन जाएगा तो ये पूरा नंबर ग्यारह से डिविजिबल हो जाएगा। तो y की वैल्यू जो पॉसिबल स्मॉलेस्ट वैल्यू है वो होगी वन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है if the seven digit number, यहाँ पर एक सात डिजिट का नंबर है, ठीक है, यहाँ पर x और y दो डिजिट मिसिंग है, ये जो है डिविजिबल बाय है seventy two, then the value of two x plus y. तो सेवेंटी टू को हम क्या लिख सकते हैं, सेवेंटी टू को लिख सकते हैं एट इंटू नाइन। अगर ये पूरा नंबर हमारा आठ से भी डिविजिबल है और नौ से भी डिविजिबल है तो ये बहत्तर से भी डिविजिबल होगा। तो सबसे पहले आठ का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है कि लास्ट की जो तीन डिजिट है फाइव, एट और वाई, ये हमारा आठ से डिविजिबल होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको मैं इस तरीके से लिख देता हूँ फाइव एट वाई और ये आठ, ठीक है, आठ सत्ते छप्पन हो गया, माइनस किया टू और यहाँ से y नीचे उतारेंगे। अब देखिए ये हमारा आठ से अगर पूरा डिविजिबल है तो यहाँ पर y की वैल्यू वो रखेंगे जो कि आठ से पूरा डिवाइड हो जाए। तो आठ के टेबल में हमारे पास जो है चौबीस आता है, ठीक है, तो y की वैल्यू हमारे पास पॉसिबल वैल्यू क्या हो गई, चार हो गई। अगर मैं चौबीस रख दूंगा तो ये पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो हमें पता लग गया कि y की वैल्यू क्या है, चार है। तो हमारे पास जो नंबर है one three four x five eight और ये आ गया फोर। अब नाइन का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, सभी डिजिट का सम जो है वो नौ से डिविजिबल होना चाहिए। अगर हम इन सबको ऐड करें one plus three plus four plus x plus five plus eight plus four, इन सबको जोड़ लेते हैं, दो और तीन चार आठ हो गया, आठ और पाँच तेरह, ठीक है, आठ और पाँच तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, तेरह और आठ इक्कीस और इक्कीस और चार पच्चीस, तो पच्चीस जमा एक्स हो गया, ठीक है। अब नौ का डिविजिबिलिटी रूल है कि जोड़ने के बाद नौ से डिविजिबल होना चाहिए, मतलब कि या तो नौ हो, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस और पैंतालीस, ठीक है, या आगे जो नंबर होते हैं। तो देखिए यहाँ पर पच्चीस आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है सत्ताईस बनाने के लिए सबसे नियरेस्ट सत्ताईस ही है, सत्ताईस बनाने के लिए x की वैल्यू क्या हो सकती है, दो होनी चाहिए। तो x हमें पता लग गया और y पता लग गया, हमें वैल्यू निकालनी है टू एक्स प्लस वाई की, तो टू इंटू एक्स हमारा टू है और y हमारा फोर है, तो दो दूनी चार और चार आठ, ऑप्शन नंबर तीसरा।
चौथा क्वेश्चन है, यहाँ पर बोला है कि ये भी आठ डिजिट का नंबर है, ठीक है, और ये 88 से डिविजिबल है। सेम वही क्वेश्चन है जैसे अभी हमने पिछला किया है। तो देखिए अगर 88 है तो इसको हम लिख सकते हैं 8 मल्टीप्लाई बाय 11 लिख सकते हैं। तो यहाँ पर अब सबसे पहले हमें आठ का डिविजिबिलिटी रूल पता होना चाहिए, जो हमने पिछले क्वेश्चन में करा है। वो क्या था कि लास्ट के जो तीन डिजिट है वो हमारे आठ से डिविजिबल होने चाहिए। तो नाइन, वन और वाई, इसको आठ से डिवाइड कर देते हैं। आठ एकम आठ, एक, फिर यहाँ नीचे एक उतारा, आ, फिर आठ एकम आठ हो गया, माइनस किया और ये तीन आ गया। अब y को नीचे उतारेंगे। अब आठ के टेबल में जो है क्या आता है, आठ तिया आठ चौक बत्तीस होता है, ठीक है, एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो y की वैल्यू जो है हमारे पास दो होगी, ठीक है, y की वैल्यू दो होगी क्योंकि ये जो नंबर है हमारा 88 से डिविजिबल है, तो आठ से भी होगा और ग्यारह से भी होगा, ठीक है, तो y की वैल्यू हमें पता लग गई। अब one seven nine x zero nine one और टू, अब ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल जैसे अभी हमने पिछले क्वेश्चन में करा है, हम क्या करेंगे, एक एक डिजिट छोड़कर हम ऐड कर लेंगे। तो जैसे पहले एक को जोड़ेंगे, फिर नौ, फिर ज़ीरो, फिर एक, ठीक है, तो one plus nine plus zero plus one, इनको जोड़ा तो ग्यारह आ गया। अब बाकी बचे हुए नंबर है seven plus x plus nine plus two, इन सबको अगर हम जोड़ें तो कितना आएगा, सात और नौ सोलह, सत्रह अठारह, अठारह जमा एक्स हो गया। अब इन दोनों का डिफरेंस जो है हमारा क्या आना चाहिए, या तो ज़ीरो हो या ग्यारह, बाईस, तैंतीस, या वो जो नंबर जो ग्यारह के टेबल में आ रहा है, ठीक है। तो देखिए इनका डिफरेंस निकालते हैं, अठारह जमा एक्स में से हम माइनस कर देते हैं ग्यारह को, तो ये कितना आ जाएगा, ग्यारह में से ग्यारह में से हमारे पास कितने गए, अठारह में से ग्यारह गए तो हमारे पास बचा सात, सात जमा एक्स, सात जमा एक्स हो गया। अब देखिए सेवन प्लस एक्स है तो हमारे पास जो है सबसे नियरेस्ट है ग्यारह, तो ग्यारह बनाने के लिए एक्स की वैल्यू क्या चाहिए हमें, फोर चाहिए, ठीक है, क्योंकि ग्यारह आना चाहिए तो ग्यारह के लिए हमारे पास एक्स की वैल्यू चार होनी चाहिए। तो एक्स पता लग गया, वाई पता लग गया, हमें एक्स माइनस वाई निकालना है तो four minus two is equal to two, option number second. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब ये जो क्वेश्चन है ये भी बिल्कुल सेम है। यहाँ पर ये बोला गया है कि ये जो नंबर है हमारा आठ से आठ डिजिट का है, ठीक है, और ये जो है 88 से डिविजिबल है। हमें बताना है थ्री एक्स प्लस वाई की वैल्यू। तो सबसे पहले अभी वही क्वेश्चन है बिल्कुल सेम जो अभी हमने फोर्थ किया है, तो 88 है तो मतलब कि आठ से भी मल्टी डिविजिबल होगा और ग्यारह से भी होगा। तो सबसे पहले हम ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल लगाएंगे, आठ का लगाएंगे, उसके बाद हम ग्यारह का लगाएंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे और इसका जो आंसर है कमेंट बॉक्स में करेंगे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.